SIT की टीम वहाँ पर पहुँच चुकी है और परिवार से पूछताछ यहाँ पर शुरू है। तस्वीर हम आपको लगातार दिखा रहे हैं, ये लाइव तस्वीर आप यहाँ से देख पा रहे हैं जहाँ SIT की टीम पहुँच चुकी है।
2014 का घोषणा पत्र 2019 के घोषणा पत्र में उन्होंने लिखा था कि ये सुधार हम लाएंगे
आप तस्वीरें साफ तौर पर देखिए कि ये पीड़िता का गांव है जहां R9TV की टीम भी लगातार मौजूद है और पल पल की तस्वीरें हम आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं कि हाथरस में इस समय क्या कुछ हलचल है।
और मुकर गए। प्रधानमंत्री तब के मनमोहन सिंह के भाषण सुनो, उन्होंने भाषण में अनेक भाषणों में इन सुधारों की, कृषि सुधारों की आवश्यकता बताई, सुधारों की जरूरत।
पीड़िता के परिवार से मुलाकात करने के लिए SIT की टीम यहां पर पहुँची हुई है। दो दिन पहले भी जब मीडिया को रोका गया था तब भी यही कहा गया कि SIT की टीम यहां पर मौजूद है और परिवार से बातचीत कर रही है, इसीलिए मीडिया को वहां नहीं, नहीं जाने दिया गया है। लेकिन खबर निकल कर आई कि वहां टीम गई ही नहीं थी। और आज ये लाइव तस्वीरें जब आपको लगातार दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, व्यवस्थाएं आज भी चाक चौबंद की गई हैं, पुलिस प्रशासन की पूरी फौज यहां पर तैनात है। तो कई अन्य लोगों के साथ में भी SIT की टीम पूछताछ कर सकती है, क्योंकि इसी के आधार पर आगे की जांच को कंटिन्यू किया जाएगा। SIT की टीम जो अपनी रिपोर्ट यहां पर सौंपने वाली है उसके आधार पर ही आगे की जांच अब डिपेंड करेगी। नरेंद्र हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। नरेंद्र, SIT की टीम पहुँच चुकी है, लेकिन सवाल सीधा है कि टीम पहुँची है, पूछताछ करेगी, पड़ताल करेगी, परिवार से मिलेगी, उनकी क्या और मांगे हैं और बयानों को लेकर जो हेरफेर की स्थिति देखी गई है करने की कोशिश करेगी।
अंदर का बयान चल रहा है, बोलिए ठीक से बोलिए ना। हाँ हाँ। बयान दर्ज हो- भैया किसका बयान दर्ज हो रहा है?
तो तस्वीरें आप साफ तौर पर देख रहे हैं, SIT की टीम यहां पर मौजूद है, परिवार से बातचीत करती हुई उनके पीड़िता के भाई और उनके पिताजी यहां पर शायद तस्वीरों में नजर आ रहे हैं, जो SIT की टीम से बातचीत करते हुए दिखाई दे रहे होंगे आपको। SIT की टीम में एक महिला अधिकारी भी शामिल हैं। आप तस्वीरों के जरिए देखिए, उनकी माताजी से, उनकी भाभी से शायद बातचीत करने के लिए एक महिला अधिकारी को भी इस टीम में हिस्सा रखा गया है। आप तस्वीरों के जरिए देख सकते हैं। आप नोट डाउन का प्रोसीजर यहां फिर से शुरू हो चुका है कि क्या-क्या मांगे रही हैं, डीएम को लेकर क्या शिकायतें रही हैं, क्योंकि प्रमुखता के साथ में अगर देखा जाए तो परिवार की सबसे ज्यादा शिकायत जिला अधिकारी से रही है, क्योंकि वही बार-बार इनके घर आते रहे और वही बार-बार इनको ये बात कहते रहे कि मीडिया आज यहां पर है, कल नहीं होगा, आप अपने बयान जो भी आप बयान दे रहे हैं मत बदलिए। लेकिन परिवार का कहना है कि हमें सीधे तौर पर प्रेशराइज किया गया हमारे बयान चेंज करने के लिए, और ये कहीं ना कहीं डीएम का ही हाथ इस पूरे मामले में था। गांव के लोगों के साथ में मिलकर हमें पैसा खिलाने की बात कही गई कि आप पैसा ले लीजिए और अपनी जुबान को बंद कर दीजिए। तो इसीलिए कहीं ना कहीं परिवार बहुत ज्यादा जोखिम भरी परिस्थिति में रहा। पीड़िता के पिताजी तीन दिन तक गायब थे, किसी को नहीं पता था, परिवार को नहीं मालूम था कि वो कहां पर हैं। तो SIT की टीम पहुंची हुई है। अब देखना यह होगा कि SIT कितना कमाल दिखा पाती है।